साथियों, कनेर के वृक्ष पर बैठा वह इधर-उधर उछल कूद कर खाने के लिए उसके फल की तलाश करता यह पक्षी भारतीय ग्रे हार्नबिल यानी भारतीय धूसर धनेश है। यह भारतीय उपमहाद्वीप में बहुलता से पाया जाता है और आमतौर पर जोड़ों में रहता है। इनके पूरे शरीर पर सलेटी रंग के रोएं होते हैं और इनके पेट का हिस्सा हल्का भूरे या फीके सफ़ेद रंग का होता है। और इस पक्षी की सबसे बड़ी पहचान है इसकी नीचे की ओर घूमी हुई लंबी चोंच तथा चोंच के ऊपर एक लंबा उभार, जिसकी वजह से इसका अंग्रेजी नाम हार्नबिल पड़ा। यहाँ पर हार्न का मतलब सींग से तथा बिल का मतलब चोंच से है।
नहीं नहीं आवत बा आवत बा।
इस पक्षी की बनावट को देखकर ऐसा मालूम पड़ता है जैसे यह कोई जुरासिक काल का पक्षी हो और यह एक जीवित जीवाश्म हो।
वहीं भरे बा मुही में। लीले लेतिया।
वैज्ञानिक वर्गीकरण में इसे एवीज वर्ग के ब्यूसरोटिडी कुल में रखा गया है तथा इसका वैज्ञानिक नाम आकिसेरास बिरोस्ट्रिस है। हार्नबिल दुनिया के सबसे आकर्षक पक्षियों में से एक हैं। यह दिन में भ्रमण करता है तथा सर्वभक्षी है। यह मुख्य रूप से फल फूल और छोटे मोटे कीड़े मकोड़ों को खाता है। हार्नबिल के सिर पर बनी यह संरचना हार्नबिल आइवरी कहलाती है। इस हार्नबिल आइवरी की चीन, जापान जैसे देशों में नक्काशीदार वस्तुएँ बनाने में बड़ी मांग है। साथ ही भारत में इस पक्षी का उपयोग कई तांत्रिक क्रियाओं में किया जाता है। इसी कारण मनुष्य ही इस पक्षी का सबसे बड़ा दुश्मन बन गया है, जो इनकी विलुप्ति का एक प्रमुख कारण है। साथियों, अगर ऐसे ही चलता रहा तो धरती का यह खूबसूरत पक्षी बहुत जल्द इस धरती से पूरी तरह समाप्त हो जाएगा।
फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आप सबको हमारी यह खास वीडियो पसंद आई होगी। बहुत जल्द हम फिर एक ऐसे ही नए व रोचक मैटर के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।
नहीं नहीं आवत बा आवत बा।